अपार बहुमत से बीमा भारती जी जीतने जा रही है। बीमा भारती जी का कोई कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा। ये जीत बिहार का जीत होगा। आज बीमा भारती जी झांसी की रानी की तरह वो काम कर रही है।
Kosi News सच सबसे पहले आप तक। जैसा कि आप सभी को पता है कि पूर्णिया के रुपौली में विधानसभा का उपचुनाव चल रहा है और आज जो है आठ जुलाई है। आज चुनाव प्रचार का अंतिम दिन था। चुनाव प्रचार करने के लिए महागठबंधन की ओर से रुपौली में, यानी रुपौली के विधानसभा क्षेत्र के भवानीपुर में तेजस्वी यादव जी आए थे और साथ ही कई राजद के कार्यकर्ता वहां पर पहुंचे थे और आम लोग का भी काफ़ी भीड़ लगा हुआ था। हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ kursela के ही पूर्व जिला पार्षद और साथ ही किसान प्रकोष्ठ के जिला अध्यक्ष हैं, ये भी यहाँ कार्यक्रम में गए हुए थे। सर, तेजस्वी जी रुपौली आए थे, उपचुनाव का माहौल है, क्या कुछ कहेंगे?
ये तो बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं कि तमाम जनता जनार्दन एकदम मैं कर दिया गया। बीमा भारती जिंदाबाद, आदरणीय तेजस्वी यादव जिंदाबाद, लालू यादव जिंदाबाद। अपार बहुमत से बीमा भारती जी जीतने जा रही है। आज के चुनावी सभा में जितने योद्धा लोग थे सब लोग आए हुए थे, तमाम मतदाता भी थे, बूढ़ पुरनिया नौजवान सब लोग थे। महिला की जनसंख्या ज़्यादा थी और लगभग दस हज़ार के लगभग लोगों का भीड़ था। और हमको तो लगता है कि बीमा भारती जी का कोई कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा। और हमारे कांग्रेस के माननीय संसद जो अभी तक वर्तमान में निर्वाचित हुए हैं आदरणीय पप्पू बाबू, उनका भी बहुत बड़ा ऐलान हमने मोबाइल के माध्यम से देखा।
जी।
पब्लिक में भी चर्चा चलने लगी कि माननीय एमपी साहब इस ढंग का निर्देश दिए हैं। तमाम लोग हम लोग एक पैर पर खड़ा होकर के बीमा भारती को जिताएंगे और ये जीत बिहार का जीत होगा। ये बिहार एक हड़िया भात को एक ठो भात से टेबा जाता है। माता बहनों खाना बनाते हैं तो भात को टेबते हैं कि भात सीझा कि नहीं, तो एक ठो चावल निकालते हैं, यदि वो चावल सीझ गया तो समझ जाते हैं कि पूरा हंडी का चावल सीझ गया। तो पूरा हंडी का चावल सीझ गया है। आने वाला समय में बीमा भारती अपार बहुमत से जीतेंगे और आदरणीय लालू यादव, राष्ट्रीय जनता दल और तेजस्वी बाबू का तमाम राष्ट्रीय जनता दल के जितने कार्यकर्ता है इनकी मान सम्मान बिहार में बचेगा, रुपौली में बचेगा। रुपौली की जनता भला भाली है और हम आशा रखते हैं कि इस ढंग का निर्णय यदि सामने आता है तो भाजपा और भाजपा के गठबंधन, जो एनडीए के गठबंधन है, वो सब गठबंधन जैसे दरार फटता है ज़मीन में वैसे फट के रह जाएगा। इसी आशा और विश्वास के साथ तमाम रुपौली विधानसभा के मतदाताओं को आज मंचासीन जितने पर हमारे कार्यकर्ता और हमारे प्रदेश से आए हुए प्रखंड का, जिला का, पूर्णिया, कटिहार, रुपौली, भवानीपुर, तमाम जगह के जो कार्यकर्ता लोग आए थे, बहुत अच्छा उत्साह था। हमको लगता है कि एक आध हज़ार खाली गाड़ी होगा और वीआईपी लोग सब थे और उसमें हमारे वीआईपी के नेता मुकेश सहनी जी थे। मुकेश सहनी जी भी अपनी बात रखे कि भाजपा कैसे कैसे हमको तोड़ के ख़राब किया। अगले बार हम जो है सो मतलब चार विधायक बनाए थे और चार विधायक बनाने के बाद भाजपा ने खरोद फरोश करके हमारा चारों विधायक को खरीद लिया और हमको चीत करके छोड़ दिया। तो फिर हम लोगों ने विचार करके एक जगह हुए हैं। आने वाला समय में कुर्सी खींच के बैठने के लिए तमाम लोगों को दिशा निर्देश दिया और कहा कि बीमा भारती की जीत आप लोगों की जीत है और ये जीत तमाम जनता जनार्दन का है, रुपौली विधानसभा का है और बिहार का जीत है। चलिए इसी आशा और विश्वास के साथ
रुपौली की जनता के लिए अंतिम में क्या कहेंगे?
हम रुपौली की जनता को माथे पर रखते हुए उनको राम सलाम करते हैं, उनको बहुत बहुत प्रणाम करते हैं और धन्यवाद देते हैं कि आप लोगों ने अपना परिचय जो दिया है। आज से 40-50 साल पहले नहीं, अंग्रेज़ के टाइम में जो स्थिति थी, यही रुपौली थाना था। रुपौली थाना में लोगों ने अंग्रेज़ के विरुद्ध लड़ाई लड़े थे हमारे पुरखापति और और वहाँ थाना में आग लगा करके थाना को जलाया गया था। ऐसे वीर बूढ़ लोग सब यहाँ रुपौली में पैदा लिए थे। तो आज बीमा भारती जी झांसी की रानी की तरह वो काम कर रही है और आने वाला समय में विकास से लेके तमाम लोगों की मान सम्मान, इज्जत, आबरू और बेरोज़गारी, महंगाई, ये सब पर अपना विचार करेंगे। फिर 2025 में विधायिका बनेगी और विधायिका बन करके लोगों का सेवा करेंगे। मैं गोपाल यादव, राष्ट्रीय जनता दल अध्यक्ष कटिहार, सह पूर्व जिला पार्षद kursela कटिहार। हम लोग।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो जैसा कि आपने देखा कि यहाँ पर गोपाल हमारे साथ मौजूद थे और रुपौली विधानसभा उपचुनाव को लेकर सबकी निगाहें रुपौली क्षेत्र में बना हुआ है। हालांकि आप क्या सोचते हैं इस वीडियो के बारे में हमें कमेंट जरूर करें। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक शेयर करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।